हेलो स्टुडन वेलकम आलाग्यू आज हम क्याट के पीवाई क्यूस करेंगे जैसा आपको पता है यह हमारा थर्ड वीडियो है और चेप्टर हम लोगने रिसाइट किया है परसेंटेज और क्याट प्यूस 2018 से आई हम टेकन बन कुश्चिन और क्याट प्यूस 2019 स्लॉट 1 से यह चार कुश्चिन जो है यह हम लोग सॉल्व करेंगे और इसके कॉंसेट को समझेगे अब जो आपको क्यूस आपको मिलेंगे इसके बाद की जितने वीडियो अप्रोड करेंगे उसमें के स्टेंडर काफी बेटर होगा लेकिन जब मैं सॉल्व करोगा तो आपको बेसिक चीजे भी होए जरूर बता दोगा तो आप क्वेशन को आप देखते रही है इसका सॉल्विशन आपको डेफिन बहुत बहुत बेनेफेट्स मिलेगा और मीनवाइल अगर आपने परसेंटेज रिवाइस नहीं किया तो अगर परसेंटेज को रिवाइस भी करने इससे क्या जितना अच्छे से आप रिट करें कि कुष्चन आपके लुगते ही असान हो जाता है तो पहले मैं रीट करता हूं आप भी रीट करें वीडियो पास कर दें उसके बाद को रीट करें और खुछ से सॉल्व करने की कोशिश करें अगर वो जाता तो वैल नोट नहीं होता फि यहाँ पर यहाँ यह जो का मार्श है जो दिए गया वो यह मैसिमंगाश करता है यहाँ यह आपका जो पास मार्क वो कि इतना है पास मार्क जो दिए गया है 45% of n and ki jyobhi value iska 45% अगर गंदा अगर obtain करता है तो definitely वो क्या होगा pass हो जाएगा, right a candidate obtained 36 marks, एक student है candidate है जो 36 marks obtain करता है, क्या होता है but fall short fall short of the pass mark by 68 यह इसकी जो language है यह यह इसी पे आपको पर ज्याद देने के जो होते है fall short by pass marks by 68 यानि कि मैं अगर यह कहूँ कोई बंदा जो है 68% marks से fail हो जाता है इसका उल्टा मतलब क्या हुआ कि he or she obtain only 32% marks क्योंकि if you are talking about the percent the percent हमेशा 100 होता है 62 marks से fail हो गया इसका मतलब इसका 32% score किया था, right तो इसके दूसी लाइग में यह समझ सकते है कि उसको 32% marks जो है वो obtain किया था, किसका I candidate obtain 36 marks but short but fall short by the pass marks pass marks का यानि कि वो जो pass mark है हमारा यानि कि 45% of and यह passing marks है right, इसका वो 32% marks obtain करता है तो उसके marks कितने हो जाता है 36 के बराबर हो रहे है I think यह लाइन बिल्कुल clear हो जानी चाहिए इसमें बस मैं दुबारा से कहना हूँ, यही एक फोरा से लैंविज की twisting यह थी but falls short of the pass marks by 68 तो जोनी कि he or she obtained only 32% marks which one of the following is then correct और उसमें से correct होगा अब इसी को simplify कर लेते हैं बहुत ही simple से 32% का मतलब हमेशा याद रखेगा मैंने कितनी बार बता है आपके दिमाग में अच्छे डिनॉमिनेटर में 2 0 बस यह ध्यान रखेगा इसी तरह से यहाँ 45 upon 100 into n is equal to 36 अब इसको हम simplify कर सकते हैं और से कर हम cancel करते हैं तो यह हो जाएगा 49 जा 36 48 जा 32 उसके बाद 9 से इसको cancel कर दे तो यह हो जाएगा 95 जा अब मैं n को इधर रखता हूँ इन दोनों 100 को by using cross multiplication we will take care in numerator 100 100 divide किसे करना है 8 into 5 से 5 से कर हम इसको divide करते हैं तो यह हो जाएगा 20 उसके बाद 4 से करते हैं 4 5 से 4 2 से 2 से इसको कर लेते हैं 50 5 5 से 25 1 0 यह बर जाएगा 250 that means here we are getting the value of n is 250 right the value of n is there now 250 अब now we need to check the option n की value क्या 200 से छोटी यह बराबर होगी यह option नहीं हो सकता क्यों नहीं हो सकता because of the value of n is equal to 250 और second option क्या है n की value 243 से बड़ी यह बराबर 252 252 से शोटी यह option हो सकता है और देखें n की value 253 से बड़ी यह बराबर not possible the value of n is greater than required to 101 and less than 242 यह भी पॉसिबिल नहीं होगा that means B is right option तो इस question को देखा आपने सिर्फ इसमें क्या थिक्स language की twisting की otherwise question बहुत बहुत इस इंपल सकता है और यह passing marks 45% of n का 32% को अगर अगर उपने करता है उसको total marks किते मिने 36 I think यह समझ में आ गया होगा चलिया अब next question देते हैं this is another very good question और यह concept क्योंकर आप इसाइमेंट की question दिया है और यह भी काफी बिटर question है फोड़ा से concept अगर आप बिट करने है यह question की language को आप समझ ले फोड़ा किस्केशन को आप सौल कर सकते हैं first of all we will read the question very carefully Mina score 40% of an examination and after her review even even though her score is increased by 50% and she fails by 35 marks पहले यहां तक इस questions को समझने कोशिश करते हैं यहां तक क्या आप चीज़े हैं क्या मान लेते हैं कि let the total marks of the paper be x इसे आप चाहिए नोट करने x लिखने n लिखने y लिखने वाइन लिखने वाइन हमने मान लिया कि total marks of the paper क्या है x है पहली condition क्या मीना score 40% marks यानि कि मीना score करती है 40% of x in an examination इतना marks वो अप्टेंड करते हैं क्या होता है and after review वो review डाल देती है even though third score is increased by 50% और she fails by 35 marks जब वो review के लिए डालती है तो क्या होता है 50% यानि कि जो उसको marks मिला था आप इसका direct plus 20 add कर सकते हैं कि मैं आपको सम्झाने के लिए के लिए कह रहा हूँ इस लिख रहा हूं पूरा 50% of जो marks obtained किया था उसका 50% और marks बढ़ जाता उसका 40% of x यह लाइन समझ में आ रही है आप लोग को उसने जो marks obtained कित्रा किया था यानि कि यह 20% हो जाएगा तो से आप डिवाइट करेंगे 20% 40% कितना हो जाएगा 60% of x रिवीव के बाद इसका score कितना बढ़ गया 60% of x इसका जो score है वो 60% of x है लेकिन इतना करने के बाद भी रिवीव अगरे डालने के बाद दिख्या हुआ है she fails by 35 marks अब थोड़ों से दिमाग पर जो डाले कोई बंदा कोई आपका friend circle में है आपके colleges में कहीं भी कोई पड़ आ है अगर वो 35 marks है fail हो रहा है क्या मतलब हुआ कि अगर जो marks उसने रिवीव के बाद इसका score हो गया 60% of x उसको अगर हम 35 marks दे दे तो वो पास हो जाएगा कि नहीं यहीं चीज़ इसको समझती की जरूरत है जो रिवीव के बाद इसका score हुआ वो उसमें क्या हो 35 marks है वो fail होगी ठीक है तो हमने कह गया 35 marks इसमें add कर दिया तो वो exact pass के ब समझ लिजेगा कोई बंदा अगर फेल हो रहा है जितने नंबर से दस नंबर से पर फेल हो रहा हूं अगर आप दस नंबर को एड कर देंगे तो वो पास हो जाएगा तो यह concept में यूज कर रहा हूं इस हर post review यानि कि आप जो उसका महाच सा 60% of x पोस्ट रिवीवी स्कोर जो है वो क्या है 60% of x एफ हर post review score is increased by 20% post review score जो है उसका वो कितना increase कर रहा है वो 20% increase कर रहा है तो यह 60% of x तो था ही इसका 20% of post review score 60% of x increase हो रहा है increase by 20% she will have seven more marks than the passing score जो passing score है उससे साथ नंबर वो है जादा ले आती क्या मतलब हुआ ति अगर वो जो साथ नंबर जादा है अगर हम इसको माइनस कर दे तो क्या होगा वो अगें पास की बराबर होगी क्रीए अब ध्यान समझने कोशिश करें post review score हमारा क्या है 60% of x 60% 20% और बढ़ा दिया जाता है तो वो जो रिक्वाइर पासिग मार्ट से साथ मार्ट जादा लेकर आती है तो उसका मतलब यह हो गया कि अब अगर यह 7 हमने माइनस किया तो अगें वो पास मार्ट के बराबर है यानि कि अगर हम इसको equation number one माल लें और इस पी को मैं यहां लिख दूँ आपको समझाने के लिए यह यह पर पास मार्ट के बराबर हुआ और यह पास मार्ट के बराबर हुआ तो इसमें से मैंनस कर दिया गया दोनों condition from now we can equate इसको मैं मिटा देता हूँ इसको मैं यहां लिखेता हूँ शाहिज जरूर बड़े 60 40% of x इसको मैं मिटा देता हूँ अब दोनों की सब्सक्राइब कोई दिक्कत नहीं आना चाहिए अब दोनों स्कॉर हमारा पास मार्ट के बराबर है अगर यह लग लग दो इसको सिंप्रिफाइब करेंगे यहां लिखेता है इसको हमने क्या किया इसमें इसको क्या कर दिया इसको तो आप इसको 3 से करते हैं 3 फोल्जा हो जाएगा और इसे अधरी फोल्जा और 25 फोल्जा हो जाएगा टैन डिमेनिक और 25 फोल्जा हो जाएगा 350 मार्स करता है आपको समझ में आ गया होगा सानी के साथ और अब हमें कुष्चन भी सॉल्ड नहीं हुआ है यहां से अगें डिट करें क्या कह रहा है देन परसंट स्कोर नीड़ फॉर्ड पासिंग जामनेशन इस कितना परसंट मार्स परसंट निकालने का मैं आपको सिंपल स हमारे हमारे पास टोटल का है के साथ कि निकाल सकते हैं चाहें यहां पूट करंड़ कर दें तो मैं equation 1 में X के space में 350 put करूँगा और देखूँगा कि pass होने के लिए कितना marks requirement है आप चाहें तो यहां भी put करके आप निकाल सकते हैं as your wish लेकिन आप value बहाँ put करके निकाला करें linear equation भी होता है जो equation आपको आसाल है यह P है तो यह हो जाएगा 60% यानि कि आप 100 इसको जोड़ लेंगे तो कितना जाएगा 245 I think यह आपको समझ में आ गया होगा बस आपको करना क्या है जो pass marks था उसको यहां पर put कर दी है 245 इसी को आप सिंप्लिफाई कर ले आप cancer हो जाएगा और 500 से 0 cancel हो जाएगा 5 तो हो जाएगा हो जाएगा 21 और आपका यहां पर बचेगा 3 35 75 35 कितना हो जाएगा 70 तो जो pass marks कितना था 70 पर इस यह बहुत अच्छा concept है इस concept को आप बैठा ले इस concept पर आपको आगे भी कही questions मिल सकते है जाबिया AMU CAD CMAT वे आपको definitely मिल सकता है तो I think कि आपको समझ में आ गया होगा चलिए अप नेक्स question सौल करते हैं चलिए नेक्स question हम आ रहा है यह भी CAD slot 2019 से हमने लिया है बहुत तीन question आयते हैं in a class 60% of the students are girls and rest of the boys यानि कि जो गर्स होंगी टोटल इस्टन कम हंडेड़ बाल लेते हैं तो गल्स कितनी होगी 60 और बाइस रेस्ट बाइस यानि कि बाइस कितना है है 30 है तो पर्सेंट के डिफ्रेंस कितना है 60 में से 40 जाएगा तो 20 यानि कि 20 पर्सेंट के बराबर है 1 divided by 20 यह चीज़ आपको समझने आ रहे हैं यह निट्री में तो यूस्ट के हैं 20% पर्सेंट में 20 है नंबर से 30 दोलों बराबर 1% divided by 20 अब नंबर आप तो गल्स कितनी है 60 है 60 से multiply कर देंगे तो यह हो जाएगा त्रीजा यानि कि आप गल्स का नंबर हो गया 90 अगर हम दूसरी दूसरी दूसरा पेज पर लिखना चाहें तो गल्स आप कितनी हो गई 90 और वाइस कितनी होंगी ओविएस यहां पे आप 60 के लिगर आप 40 तो आपको समझ में आ गया होगा और यह बहुत आसान सा कंसेट होता है अब कुशन को आगे रिट करते हैं 68% of the student including 30 boys पास्टी एट परसेंट आप गल्स हूँ दू नॉट पूछ रहा है यही लैंगज की ट्विस्टिंग होती इसको समझा चाहिए 68% आप एस्टूडेंट ने पास किया है इसमें तो टोटल नंबर आफ इस्टन क्या हो जाएगा आप इससे जोड़ें 150 होगा कि नहीं 90 गल्स है और 60 बॉइस इनका संग फिप्टी होगा इसका 68% आप निकाले 68% आफ 150 कितना हो जाएगा आप एक जीरो तो यह बढ़ा लिए और फिटीन एट्जा कितना होता है 90 यानि कि बाटी यह जो पर्षेंट वाला साइट नीचे दो जीरो आता यह कट हो जाएगा यानि किसकी वैलू कितनी आगी अब यह 102 यानि कि 102 स्टूडेंट ने पास किया 68% इसके इंकलूट क्या है थर्टी भाई है वाइस कितने हैं 30 है तो चितनी पास्यों अगर जगी पास तो नमबर और ऑफ कि मीर्स पूलो जाएगा यहां पर आजाएगा 272 गल्स ऐसे हैं जिन्होंने पास कर लिया एक्जाम को लेकिन हमें क्या निकालना है दा परसेंट आफ गल्स फूर दूनाट पास पहले यह निकाले नंबर आफ गल्स हूं नहां पर लिग दीजिए डूनाट पास टोटल गल्स हैं कितनी जहां से देखे कि नहीं का परसेंट फाइंट पास अब जिसका परसेंट निकालना होता है उंकितनी है टोटल-एटीं हैं टोटल गल्स कितनी है नाइनटीं इन एक्जाम को पास नहीं किया उन्हीं का पसंगा किए। वो क्या हमारा 90 गल्स थे 90 परसंट निकालना है तो यह हो जाएगा 18 से इसको कैंसल कर दे 18 फाइजा होता है और यह हो जाएगा तो यानि कि 20 परसंट गल्स में पास नहीं किया और यह टाइप इन दा एंसर था यानि कि आपका जो एक्जाम होता है तो यह टाइप करना था 20 परसंट यह आपको समझ में आ गया होगा सिंपल कॉश्चन होता है लिटिल बिट कॉंसेट रोते हैं चलिए नेक्स प्रसंट लेते हैं नेक्स अनदर वरी गुड़ कॉश्चन यह सिंपल से कॉंसेट क्यूपर बेज़ है और इसको पहले कॉश्चन को रीट करते हैं दाइंकम आप अमाला आप दिशुट नोट डाउं आप एक बार पहले नोट कॉश्चन वीडियो को पॉस करके रीट को रीट किया करें फिर सॉल्ट करने की कोशिश क्या करें आमाला है नेक्स्ट जो है वीमाला और को ने कमाला यह तीन लोग है यहां पे दाइंकम आप अमाला इस ट्वेंटी परसेंट मोर दैंट आप दीमाला और यहां पर शॉटकट आपको बताता हूं तो ध्यान में रखेंगा पहले में डिस्केप्टिब मेथट पर वह शॉटकट लाने की कोशिश करूंगा क्या होता है शॉटकट देखें अगर यह माल ल होता सपोस्ट कर लिए यह अंडेड होता तो इस ट्वेंटी परसेंट अब इसको इक हम यूनिटी मेथट से कर सकते हैं यानि की वन हंडेट वैलू है वह हंडेट के बराबर है वन की वैलू क्या हो जाएगे डिवाइड वाइंटी और हमें विमाला का हंडेड बाना है यानि कि हमें यह यह वैलू यह इस तरह से लिसकी करना चाहिए तो यह हो जाएगी विमाला की इंकम जो भी होगा इसका अगर आप 20 परसेंट लेस करेंगे ठीक मोर करें इसका 20 पर है तो आप क्या करते हैं का वन हेंड़ेड का कर देते हैं यहां पर यह आतूरा कर दीजिए और यह चीज ध्यान में रखेगा कि अगर इसको आपने और लिडी निकाल लिया है करते हैं लेकिन ऑलड़ी आपने का लिया है अब यहां तरीके से जो मैंने बताया था आपको वैसे वही घुड़ आ रही थी तो यह चीज़े बस आपको समझने के जो तिन बागी बहुत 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 ऐसी है आप इसको simplify करने और से इसको cancel करते हैं और 25 जा आप बीमाला की जो वैलू हो गई 125 वाइट यह होगे जो जो वैलू होगे बीमाला की देखें मैं एक समझने की चीज़ होती है मैंने देखा है बच्चे जन्रल क्या होतना है एंसर तक फोकस रहता है कि एंसर आगया वेलंगूड एंसर नहीं आया तो मूल अटका के बैड़े हैं या ऐसे नहीं करना चाहिए अब आप यह कुशन मैंने किया अब देखें अब इसका 20% निकाले और एड करें या अच्छी तरह से बैड जाएगा बच्चे यह नहीं करते हैं अगर बीमाला की इंकम दिस है तो इसका 120% 20% निकाल करके आप एड करें या बेटर तरीका होता है डायरेक्ट आप 120% निकालें सिंप्लिफाई करें इसको दो जीरो तो यह कांसिल हो जाएगा त्री फोर्जा कि प्रॉब्लम आती है और आपके दिमाग में चीज़े नहीं बैट रही है तो आपको इस तरह से कर रहा हूं पर तो इसे इसी तरह से करेंगे अब यहां पर रखेंगे 20 लेस है तो इसे 80 कर देंगे तो इस दिरो से 0 कांसिल हो जाएगा और से इसको कांसिल करेंगे और तीनों की वैलू हमें पता चल गई अब यह अगर हंड़ है यह कितना है 250 अपां 3 और यह कितना हो गया 125 यहां तक मैंने अच्छे से समझाने की कोशिश की आइटिंक आपको समझा भी गया होगा अब क्या हो रहा है किसकी इंकम डाउन हो रही है कमाला की अब देके 4 परसेंट डाउन करना है पॉर परसेंट निकाल करके आप माइनस करके देखेंगे अब जो कमाला की इंकम डाउन करने के बाद विमाला दो अब वाई 10 परसेंट विमाला की इंकम क्या हो गई अब हो गई कितनी 10 परसेंट तो यानि कि 110 अपान हंडेट यह हमें सॉप सिंप्रिफाइट करना है फिर से देखें विमाला दो अब जब अब होगी तो क्या आए उसका तो में क्या निका लेंगे 110 अपान हंडेट देन परसेंटेग बाइच कामाला इंकम पूर्द सब्सक्राइब करने अगें तो जीरो हमारा क्यांसिल हो जाएगा अलेवन फाइब फिफ्टी फाइफ फाइप रेमेनिंग अलेवन तो ट्रेंटी टू प्लस फाइट तो हो जाएगा 27275 बाइट अब जो डाउन होने के बाद मेरे पास स्टेस की कमी है डाउन मैं यहां लि को मैं यहां पर दिखता हो तो आपको समझ में आ रहा है 275 बाइट अभी दोनों को कंपेर करना है इसके इनकन जो डेक्रीज हुई है वो इसके इंक्रीज हुई हुई है और मेरे ना किस तरह से तरह से पाइब करना है कुशा गया दर परसनेज बीच पाला इंकम उठ्ट ए सब्सक्राइब करते हैं किस से कंपेर करें हैं आप देखें फिर से पढ़िए दस बार पढ़ना पढ़ें दिवाटिस आप पॉश्चन को पढ़ें तब तक पढ़ें जब तक आपके दिमार में चीज़ से बैट नहीं जाती है तो जब दोलों का डिफरेंस निकाला जिससे कंपेर किया उससे डिवाइड किया मल्टिप्लाइड बाइंड़ परसें अब इससे नोट करने मुझे स्पेस चाहिए होगा सॉल करने के लिए आप इ जैसे रब कर रहा हूं अब देखें यह हो जाएगा लेंगे ट्रीजा कितना हो जाएगा थिसिक्स तू हंडड़ सब्सक्राइब कर सकते हैं और मैं आपको समझाने के लिए सारे स्टप को फॉलू करते हैं यह उपर जाएगा पलट जाएगा ध्यान लखेगा कि अगर कोई फ्रेक्शन एबाइबी है और नीचे सी बाइडी है तो इसे हम लिखते है बाइबी उपर जागर प्लड जाएगा यह जाएगा यह जाएगा और यह जाएगा यह आगे हमारा फाइप और इसके से सबैज जाएगा तो यह आजाएगा हमारे पास 85 divided by नीचे कितना है 275 into 100 बस इसी को आप सिंप्लिफाइग कर लें और यह 5 से आसानी के साथ आप इसे चाहें तो 25 से भी कैंसल कर सकते 25 फोर्जा हो जाएगा 35 फोर्जा हो गया और 25 25 25 25 अब आपके पास यह कितना आ रहा है और यह हो जाएगा तो इसे आप सिंप्लिफाइग करेंगे प्रॉक्स यह आ जाएगा 30.9 तो इसमें थोड़ी से कैल्कुलेशन इंवाल्व थी और वो कैल्कुलेशन जो है आपने हम लोगों आसानी के साथ कर रही और बाकी क्वेशन में कॉंसेट गिडेन था कैट एक्जाम अगर आपको बीट करना है तो आपको कॉंसेट बहुत काम करना पड़ेगा और दूसरी चीज़ आपको अपनी रीडिंग स्किल बेटर करनी पड़ेगी क्वेशन को क्रेक्ली रीड करना पड़ेगा अब इंशालला तरह वीडियो में I will try to solve four of five more questions और 2019 तब slot 1 का ले लिया है I think slot 2 के भी कुछ क्वेशन remaining होगे और वो लेंगे और इसके बाद 2020 के इसी तरह से आपको जो है CAD के PYQs में solve करवाता रहूँगा इससे आपको भी benefits मिलेगा और जितना जादा आप revise करेंगे आपको CAD के लिए as well as जामें इंटर्स एजाम के लिए सीवाट के लिए सभी के लिए beneficial है इन फैक्ट अधर कोई competitive exam है उसके लिए भी काफी verification होगा तो thank you so much for watching us thank you और अगर कोई queries है तो आप comment कर सकते मुझे और अगर आप को ज़रूर डाउनलोड करने है हमारे आपको जाइन कर सकते हैं और सारी details जो है website पर आपको दी है website पर विजिट करके आप address ले सकते हैं मुझे call कर सकते हैं और भी कोई queries है तो आप उसे definitely call कर सकते हैं thank you